दोस्तों, आज मैं आपको नई बहू की लठमार होली की कहानी सुना रही हूँ। सोनी कृष्णा जी की बहुत बड़ी भक्त थी और ऊपर से उसकी शादी भगवान कृष्णा के नगर में ही हो रही थी। उसकी शादी नंदगांव में ही हो गई थी। उसका ससुराल वहाँ का एक नामी घराना था। सोनी चाहती भी यही थी कि उसे एक ऐसा ससुराल मिले जहाँ उसे प्यार और सम्मान मिले, क्योंकि वो खुद भी हर किसी के साथ बड़े ही प्यार से बात करती थी और बड़ों का बड़ा आदर करती थी। पर उसकी जेठानी मोनी बड़ी ही चतुर और घमंडी किस्म की थी। दूसरी ओर सोनी बेहद खूबसूरत थी और मोनी इतनी सुंदर नहीं थी, वह साधारण नैन नक्श वाली थी। एक दिन सोनी, माँ जी ये लीजिए प्रसाद। उसकी सास, हाँ लाओ बहू, खुश रहो बहू। सोनी, बुआ जी आप भी लीजिए प्रसाद। हाँ हाँ बहू लाओ। एक बात तो बताओ बहू, तुम पहले भी कभी नंदगांव आई हो क्या, या पहली बार ही आई हो? सोनी, जी माँ जी, एक दो बार अपनी मम्मी पापा के साथ कान्हा जी के दर्शन करने आई थी, पर यह तो बहुत पहले की बात है। उनकी बुआ, अच्छा फिर ठीक है, अब तो तुम यहाँ आ ही गई हो, जब चाहे तब कान्हा जी के दर्शन करना। सुना है कि तुम कान्हा जी की बड़ी भक्त हो, और हाँ होली भी आ गई है, ये शादी के बाद की तुम्हारी पहली होली है ना? बरसाने की लठमार होली तो जग प्रसिद्ध है। सोनी की सास, अरे हाँ, इस साल तो बहू की पहली होली पड़ रही है। बड़ी बहू मोनी भी तब वहाँ पर आ जाती है। उनकी सास बोलती है, हाँ मोनी बहू, इस बार खूब अच्छे से होली की तैयारी करना, खूब अच्छी अच्छी चीज़ें बनाना, गुजिया, पकौड़ी, ठंडाई, दही बल्ले और हाँ मठरी भी बनाना, अभी से शुरू कर देना ये सारी चीज़ बनानी। मोनी, हाँ जी माँ जी, आप फिक्र ना करें, मैं सब कुछ बना दूँगी, पर मुझे लगता है कि सोनी ने पहले ये लठमार होली कभी खेली ही नहीं, इसको तो इसको पहले प्रैक्टिस करनी होगी, कहीं ऐसा ना हो कि किसी को ये जोर से लठ मार दे और वो घायल हो जाए। <laughs> तभी सोनी का पति सागर वहाँ पर आ जाता है। अरे भाभी, आप तो मुझे डरा रही हो, कहीं सोनी ने मुझे डंडों से पीट दिया तो? अब तो मुझे सोनी से बचना पड़ेगा। सोनी की सास, अरे बेटा ऐसी कोई बात नहीं है, अरे बड़ी समझदार बहू है हमारी, ऐसे थोड़ी ना है वह तुम्हें मारेगी, और वो तो हंसी मजाक की बात है। सोनी, अरे आपको मुझसे डरने की कोई आवश्यकता नहीं है, ये मैंने पहले भी लठमार होली कई बार देखी हुई है। जब भी हम होली पे दीदी के घर जाते थे तो वो दोनों खूब लठमार होली खेलते थे और कई बार तो मैंने भी उसमें भाग लिया। आप बिल्कुल भी फिक्र ना करो, मुझे पता है इस लठमार होली के बारे में।
और मोनी, भाभी, मैं आपके साथ पकवान बनाने में सहायता करूँगी, मुझे बता देना कि क्या क्या करना है और कैसे कैसे करना है। मोनी, हाँ हाँ, कल से बनाना शुरू कर देंगे, आज मैं सारा सामान मंगा लेती हूँ। पर मोनी तो कुछ और ही खिचड़ी पका रही थी, उसके मन में तो कुछ और ही प्लान चल रहा था। मोनी, और मैंने ये दो लड्डू कर लिए तैयार, वो भी भांग के। ये भांग के लड्डू मैं सोनी को खिलाऊंगी होली के दिन, फिर आएगा बड़ा मज़ा। मुझे तो बड़ा ही मज़ा आएगा जब वो ये लड्डू खाकर लठमार होली खेलेगी, सारे गांव में उसका मजाक बनेगा। हा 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 हा। फिर उसने वो लड्डू बनाकर एक साइड रख दिए। होली का दिन आ ही गया। सारे गांव वालों ने एक बड़े से मैदान में लठमार होली का आयोजन किया हुआ था। सोनी का पति सागर भी हाथों में रंग लेकर उसके पीछे पीछे भागकर रंग लगा रहा था और वो मज़े से लठमार होली खेल रही थी। फिर तभी मोनी वो लड्डू लेकर आ गई और बोली, अरे देवर जी, ये तो पहली ही है ना देवरानी जी की होली, कुछ मीठा तो खिलाइए। देखिए ये लड्डू खाओ, ये आपका और सोनी का लड्डू है, ये मैंने स्पेशल तुम्हारे लिए ही बनाया है, ये वाला लड्डू तुमको ही खाना है, मैंने बड़े प्यार से तुम्हारे ही लिए बनाया है सोनी। पर भाभी मुझे तो लड्डू ज़्यादा पसंद नहीं है, पर आप इतने प्यार से मेरे लिए लाई हो तो मैं खा ही लूँगी। अच्छा ऐसा करो, आप अपने हाथ से ही खिला दो, ना पसंद होते हुए भी आज मैं इनको खा ही लूँगी। फिर मोनी ने सोनी को वो दो लड्डू खिला दिए जिसमें कि भांग मिली हुई थी। अब मोनी को बस सोनी के नशे में होने का इंतज़ार था कि कब वो भांग के नशे में डूब जाए और कुछ ना कुछ नाटक करे। पर जिस पे स्वयं भगवान कृष्ण मेहरबान हो और वो भगवान का परम भक्त हो, उसका तो कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। पर उसकी जेठानी मोनी ये बात बिल्कुल ही भूल गई थी कि सोनी भगवान कृष्ण की परम भक्त थी, उस पर ये भांग का लड्डू क्या ही असर करेगा। और वो अब परेशान हो रही थी। शाम होने पर भी वो समझ नहीं पाई कि आखिर सोनी पर भांग के लड्डू का असर क्यों नहीं हुआ। तभी सोनी मोनी के पास आई और बोली, अरे भाभी, आप ये सोचकर इतनी परेशान हो ना कि मुझ पर भांग के लड्डू का भी असर क्यों नहीं हुआ, क्योंकि मुझ पर कान्हा जी की विशेष कृपा है और मुझे मेरे कान्हा जी को भोग लगाना था और तब मैंने आपको लड्डुओं में भांग मिलाते हुए देख लिया, या यूं कहे कि मेरे कान्हा ने ही मुझे ये सब दिखाया और फिर मैंने उन लड्डू को साधारण लड्डू से बदल दिया। मोनी, सोनी मुझे माफ़ कर दो, मुझसे बहुत गल, बड़ी गलती हो गई। अरे तुम तो कृष्णा जी की परम भक्त हो, मैंने तुम्हारे साथ गलत करने की सोची और यहाँ पर तुम्हारा पहली पहली होली का त्यौहार है। यह त्यौहार तो दुश्मन को भी दोस्त बना देता है, यह तो प्रेम और भाईचारे का त्यौहार है और भेदभाव दूर करने का।
आगे से मैं कभी भी ऐसा कुछ नहीं करूँगी, मुझे माफ़ कर दो सोनी। अरे अनजाने में मैं इतनी भयंकर गलती करने जा रही थी। तुम तो इतनी अच्छी हो, सबके लिए हमेशा अच्छा ही सोचती और करती हो, पर अब से मैं तुम्हारे साथ बड़े प्रेम से रहूँगी। उसके बाद दोनों गले लगती हैं और उसके बाद मोनी ने कभी भी कुछ भी गलत करने का नहीं सोचा और फिर वो दोनों एक साथ मिलकर प्यार से रहने लगी। दोस्तों, अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो like, share, comments and subscribe ज़रूर करना। Thanks for watching.